नमस्कार दोस्तों, मैं rohan sharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं eleventh of June two thousand twenty-one के बारे में। ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आपको सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या चीज़ें करने से आप सभी को बचना है, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही साथ हम बात करेंगे एंजल नंबर के बारे में और अचूक उपाय के बारे में, जिसको करने से आप अपने दिन को और भी ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए और आप सारी चीज़ों का फ़ायदा उठा पाए। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले एनर्जी कैलकुलेशन की, कि आखिर क्या एनर्जी कैलकुलेशन है और कैसे आपका दिन यहाँ पर जाने वाला है। सबसे पहले नंबर जो आपके पास आता है दोस्तों वो आता है eleven number, one plus one number, two number यहाँ पर आता है। कंबाइंड कैलकुलेशन जब हम करते हैं दोस्तों तो नंबर आता है thirteen, three plus one number four. Number four यहाँ पर राहु का नंबर है, नंबर सेकंड यहाँ पर मून का नंबर है और दिन कौन सा है आपका, फ्राइडे का दिन है। ये जो दिन है दोस्तों ये बड़ा आसान दिन यहाँ पर नहीं जाने वाला है। जी हाँ, ये दिन कहीं ना कहीं थोड़ी सी परेशानियां, थोड़ी सी प्रॉब्लम, थोड़ी सी मुसीबतें आपके सामने रखकर ही जाएगा। इस दिन को बहुत आराम से निकालने की जरूरत है, बहुत शांति से निकालने की जरूरत है। ये दिन जो है ये आपको अंदर से कमजोर करने की कोशिश करेगा। आप चाहे बाहर से कितना भी अच्छा दिख जाए, कितना भी अच्छा देख लें लोगों को, बट अंदर से कहीं ना कहीं ये दिन आपको परेशान जरूर करेगा। मतलब कि ये दिन जो है ये आपके इमोशंस को वीक करेगा, इमोशनली आपको हर्ट करेगा और इमोशनली आपको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। आपको अपनों से ही धोखा मिल सकता है, आपको अपनों से ही नुकसान हो सकता है, ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। आपके खिलाफ हो सकते हैं आपके ही अपने, और आपके अपने ही आपके खिलाफ कोई चक्रव्यूह की रचना कर सकते हैं, ऐसे भी चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो इसीलिए इस दिन आपको बहुत ज़्यादा सचेत रहने की कोशिश करनी है। कोई भी व्यक्ति आपके खिलाफ ना हो जाए, कोई भी व्यक्ति आपके खिलाफ कुछ बोले ना, कुछ करे ना, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। ऐसी कोई भी परिस्थिति ना आने दें जिसमें आप अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस खत्म कर दें, आप अपने ऊपर कंट्रोल खत्म कर दें और आप अपना ही नुकसान कर दें। हल्का सा भी अग्रेशन आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है, बड़े नुकसान के दिन कर सकता है। इस दिन में एक बड़ा नुकसान कर सकता है। रिलेशनशिप्स में बहुत ज़्यादा संभल के नजर आने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा संभल के रिलेशनशिप्स को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, नहीं तो यहाँ पर आपको दिक्कतें, परेशानियाँ हो सकती हैं। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान यहाँ पर रखना है।
साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपको किसी भी तरह से अपने आप को रिलैक्स रखना है। कार्य क्षेत्र पे, वर्क प्लेस पे भी आपको बहुत ज़्यादा शांत रहने की ज़रूरत है। आपको जल्दबाजी किसी भी चीज़ की नहीं करनी है और जितना हो सके आराम से पेशेंस के साथ अपने समय को निकालने की कोशिश करें तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट निकलेगा। मानसिक दबाव आपका रहेगा, बट आपको क्या करना है, मानसिक दबाव को परे रख के अपने दिन को निकालना है, अपने दिन को आराम से करने, काम करने की कोशिश करनी है ताकि आपको अच्छा रिजल्ट मिले। आपको भ्रम में नहीं जीना है, ना ही किसी चीज़ का भ्रम करना है। इल्यूजन से बाहर आ जाइए, वास्तविकता के दौर में आ जाइए, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और ये दिन आपको कहीं ना कहीं अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देता हुआ दिखाई देगा। देश और दुनिया के लिए भी अगर देखा जाए तो देश और दुनिया के लिए भी ये समय जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। देश और दुनिया में भी कई ऐसी घटनाएं घट सकती हैं जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी ना हो। कहीं पर भी प्राकृतिक आपदाएं बढ़ सकती हैं, प्राकृतिक आपदाओं के कारण कुछ परेशानियां यहाँ पर होती हुई दिखाई देती हैं। साथ ही साथ किसी के ऊपर गलत एलिगेशंस लगाए जा सकते हैं, गलत आरोप प्रत्यारोप लगाए जा सकते हैं, ऐसे चांसेस यहाँ पर क्लियरली दिखाई देते हैं। तो इसीलिए किसी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर कोई बड़ी बात रखी जा सकती है, कोई बड़ा मुद्दा उठाया जा सकता है, ऐसे चांसेस क्लियरली दिखाई देते हैं। उम्मीद करता हूं कि विश्व में सभी जगह पर शांति रहे और ये दिन किसी के लिए भी खराब ना जाए। राशियों के लिहाज से देखा जाए दोस्तों तो मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, मकर राशि और मीन राशि, आप सभी को थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है, थोड़ा सा शांत रहने की जरूरत है। नंबर्स में अगर बात करें दोस्तों तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पाँच और नंबर आठ, आप सभी को शांत रहने की यहाँ पर जरूरत है। यहाँ पर अल्फाबेट्स की बात करें दोस्तों तो अल्फाबेट्स में A, C, F, G, M, P और Z, आप सभी को थोड़ा शांत रहने की जरूरत है, थोड़ा सा सावधानी यहाँ पर रखने की जरूरत है। अब आइए बात करते हैं अचूक उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, कि आखिर आपको कैसे और क्या यूज करना है। सबसे पहले एक चीज आपको बता देता हूं कि जो भी मैं आपको उपाय बताता हूं, जो भी मैं आपको एंजल नंबर बताता हूं, ये कोई भी लोग कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी कम्युनिटी के हों, चाहे आप किसी भी रिलीजन से संपर्क करते हों, आप इन उपायों को, इन अचूक रेमेडीज को, आप इन एंजल नंबर्स को कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ आप ही नहीं, अगर आपका कोई रिलेटिव, कोई फ्रेंड, कोई कोई भी व्यक्ति जो आपके नोन में हो वो परेशान है, आप उनकी भी मदद कर सकते हैं इन उपायों को बता के, मेरी वीडियोस को फॉरवर्ड करके। साथ ही साथ जब भी उपाय के रिजल्ट आ जाए, एंजल नंबर का रिजल्ट आ जाए, मुझे कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पे लिख के मैसेज जरूर बताइएगा कि आपने इस पर्पज से इसको यूज किया था और वो आपका फायदे का सौदा रहा। साथ ही साथ जो भी उपाय, जो भी एंजल नंबर मैं बताता हूं, ये सेम डे ही काम करते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने आज कोई एंजल नंबर बता रहा हूं और वो आप चार दिन बाद इस्तेमाल कर रहे हैं, वो बिल्कुल भी मत करिएगा। इसके नेगेटिव रिजल्ट्स भी हो सकते हैं अगर आप गलत तरीके से गलत समय पर इसका इस्तेमाल करेंगे तो। तो इसीलिए मैं बिल्कुल भी आपको इसकी सलाह नहीं देता। चलिए बात करते हैं एंजल नंबर की। सबसे पहले एंजल नंबर आपको कहां पर किस तरह से किस तरह का नंबर यहां पर यूज करना है, क्योंकि एनर्जी से कनेक्टेड है, इमोशन से कनेक्टेड है, इसलिए ये नंबर आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर यहां पर रहता है।
नंबर कौन सा है आपके लिए नोट करिएगा, सेवन नाइन फाइव थ्री। नंबर क्या है आपका? Seven nine five three. इस नंबर के पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक है, एक बहुत बड़ी कैलकुलेशन है, इसीलिए नंबर भी थोड़ा सा अजीब सा दिखता है। सेवन नाइन फाइव थ्री मतलब कि छोटा नंबर फिर बड़ा नंबर फिर छोटा फिर छोटा। देखिए एक तरह से किस तरह की यहाँ पर राइट बना है। अगर आप थोड़ा सा देखेंगे, पैटर्न देखेंगे नंबर का, तो एक राइट का निशान होता है। एक राइट का मतलब seven then nine then five and then three. So that is a right pattern basically. और ये नंबर भी आपके जीवन में खराब चीज़ों को सही करने का काम करेगा। Exactly whatever you are doing the wrong things in your life, अगर आप कुछ गलत सोच रहे हैं, अगर किसी के लिए कुछ गलत कर रहे हैं, अगर खुद भी गलत के खुद के साथ भी कुछ गलत हो रहा है, तो उन सारे खराब पैटर्न्स को, खराब चीज़ों को, खराब मुसीबतों को, खराब परेशानियों को आपके जीवन में सही करने का काम करेगा ये नंबर। अब सवाल आपका आएगा कि सर ये नंबर कैसे कोई सही कर सकता है, कैसे ये नंबर किसी चीज़ में हमारी मदद कर सकता है? तो देखिए, एंजल नंबर का मतलब अगर जानना है तो शायद मैंने यूट्यूब पे कल परसों में एक पोस्ट डाला था, किसी का कमेंट था, बहुत प्यारा कमेंट था, वो जाके आप देखिएगा। उन्होंने इस नंबर का इस्तेमाल किया था एंड जो उन्होंने फील किया वो उन्होंने वहां पर लिखा है और मैंने उसी को कॉपी करके वहां पर यूट्यूब पे पोस्ट किया है। तो अगर वास्तविकता में जानना है कि नंबर कैसे काम करते हैं तो you should go and watch this, read this, करके देखिए, फायदा मिलेगा। विश्वास रखिए, पॉजिटिव रखिए, अपने आप को पॉजिटिव एनर्जी के साथ रखिएगा तो फायदा आप सामने होते हुए देखेंगे। अचूक उपाय अब आपको क्या करना है, इस नंबर को आपको करना कुछ नहीं है, इस नंबर को मन में रिकॉल करना है बस, ये ध्यान रखिएगा, परेशान मत होइएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। इस नंबर को सिर्फ और सिर्फ मन में रिकॉल करना है। कोशिश करिए उसी तरह की चीज़ों को इस्तेमाल करें। पेन पेपर लेके बैठे हैं तो लिख दीजिए कहीं पर भी, फायदा मिलेगा और हंड्रेड परसेंट फायदा देखने को मिलेगा। अचूक उपाय में आपको क्या करना है, अचूक उपाय में आपको कहीं पर भी बाहर जा रहे हैं, किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, कोई बड़ा काम करने के लिए जा रहे हैं, white colour, black colour, blue colour, dark red colour avoid कर दीजिए। लाइट कलर का ही इस्तेमाल करना है, डार्क कलर्स नहीं लेने हैं। इसके अलावा आपको हल्दी का टीका अपने माथे पर ज़रूर से लगाना है। जिस पानी से आप नहा रहे हैं उस पानी में दूध या दही का इस्तेमाल ज़रूर करना है। मतलब कि या तो शरीर पर या फिर पानी में दूध और दही लगा के या मिलाकर ही स्नान करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ खाने में जो भी चीज़ आप इस्तेमाल करते हैं उसमें काली मिर्च का प्रयोग ज़रूर से कर दीजिएगा। एक काली मिर्च भी काफ़ी रहेगी। एक काली मिर्च सब्जी बनाते समय उसमें डाल दीजिए, चाय कॉफ़ी बनाते समय उसमें डाल दीजिए और फिर उसका इस्तेमाल करिए, देखिएगा दिन कितना शानदार जाने वाला है। बाकी एंजल नंबर का प्रयोग इन उपायों के साथ में प्रयोग से आपको डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा।
और आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी परेशानी हो तो आप मुझसे हमेशा संपर्क कर सकते हैं, मैं आपको हमेशा मदद करता हुआ नजर आऊँगा। वीडियो को अच्छा लग जाए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिएगा। और अगर अपनी कुंडली दिखानी है, अपने लिए कुछ जानना है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी हो, लाइफ में कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा हो तो एक बार ज़रूर बात करिएगा। उम्मीद करता हूँ दिन आपका अच्छा जाएगा और आप ऐसे ही अपने जीवन को खुशियों के साथ बिताते हुए नजर आएंगे। धन्यवाद।